नमस्कार सभी को। आप सभी का आपके अपने इस YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज हम हिंदी व्याकरण से संबंधित टॉपिक है वचन, उसके बारे में अध्ययन करना शुरू करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना। अपना टॉपिक है वचन। वचन क्या होता है कि जिस शब्द के द्वारा किसी संज्ञा के एक या एक से अधिक होने का बोध होता है, उसे क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। कि वो संख्या में या तो एक होगा या एक से अधिक होगा, तो वो क्या है? वचन है। वचन के भेद होते हैं दो, एक का बोध कराने वाला एक वचन और दो या दो से अधिक का बोध कराने वाला बहुवचन। सबसे पहले देखते हैं इसके कुछ नियम। सदैव एक वचन में रहने वाले कौन कौन से शब्द हैं जो बहुवचन में परिवर्तित नहीं होते? घी, दूध, वर्षा, आग, पानी, जनता, सोना, आकाश, सत्य, प्रेम, मोह, माया, सामान, सहायता, ताश, झूठ, मिठास, हवा। ये वो शब्द हैं जो सदैव ही एक वचन में प्रयुक्त होंगे, इनका वचन नहीं बदलता। अब सदैव बहुवचन में कौन कौन से शब्द आएँगे जिनका एक वचन नहीं बन सकता? वो है प्राण, दर्शन, आँसू, बाल, हस्ताक्षर, होश, नियम, दाम, लोग, होश, हालचाल, आदरणीय व्यक्ति हेतु जो भी प्रयुक्त शब्द है वो सारे किसमें आएँगे? सदैव बहुवचन में आएँगे। आगे है पुल्लिंग संज्ञाओं में वचन बदलने का क्या नियम होता है? वो नियम है आकारांत संज्ञाओं में अंतिम आ को ए में बदलकर हम उसका बहुवचन बना सकते हैं। जैसे कौवा एक वचन है, ये आकारांत है, मतलब आ से अंत हो रहा है, तो इसमें आ की जगह हम ए लगा देंगे तो वो क्या बन जाएगा? बहुवचन बन जाएगा। कौवा का कौवे, बेटा का बेटे, तोता का तोते। आगे है लोग, वृंद, गण, जन, वर्ग आदि जोड़कर भी बहुवचन बनाए जा सकते हैं। गुरु एक वचन है और इसमें जन जोड़ दिया, गुरुजन हो गया, ये बहुवचन हो गया। अध्यापक, अध्यापक वृंद, प्रजा, प्रजाजन, प्रजा एक वचन और प्रजाजन बहुवचन, छात्र, छात्रगण, मजदूर, मजदूर वर्ग, लोग, आप लोग, ये एक वचन और बहुवचन रूप है। स्त्रीलिंग संज्ञाओं में वचन बदलने का क्या नियम होता है वो देखो। अकारांत की जो ए पर जिसका अंत होता है उन शब्दों के अंत में ए जोड़कर, जैसे गाय है, ए पर खत्म हो रहा है शब्द, तो इसमें ए जोड़ देंगे, ये बन जाएगा गायें, बहुवचन हो गया। कलम कलमें, आंख आंखें, तस्वीर तस्वीरें। अब इकारांत जो होते हैं, जो छोटी ई से समाप्त होने वाले की लघु ई जिसके अंत में आती है, उन स्त्रीलिंग संज्ञाओं के अंत में या जोड़कर बहुवचन बनाया जाता है। जैसे तिथि तिथियां, नीति नीतियां, विधि विधियां, जाति जातियां। आगे है इकारांत शब्दों के अंत में या जोड़कर, ये तो इकारांत था और अब दीर्घ ई उसके आगे या जोड़कर, जैसे सखी, इनमें क्या बदलाव आएगा, इनमें जो लास्ट दीर्घ ई की मात्रा है वो तो लघु ई में बदल जाएगी और या के अनुनासिक लग जाएगा। सखी ई की बड़ी मात्रा ई की छोटी मात्रा हो जाएगी और या जुड़ जाएगा सखियाँ। स्त्री स्त्रियाँ, दवाई दवाइयाँ, रोटी रोटियाँ। नेक्स्ट नियम है शब्दों के अंत में या को या में बदलकर, किस किसी शब्द के अंत में अगर या आता है तो उनको या में बदला जाता है। जैसे गुड़िया एक वचन है और गुड़िया अनुनासिक लगते ये बहुवचन हो जाएगा। बुढ़िया एक वचन, बुढ़िया बहुवचन। चूहिया एक वचन, चूहिया बहुवचन। चिड़िया एक वचन, चिड़िया बहुवचन। आकारांत उकारांत ओकारांत, लास्ट में आ, लास्ट में उ, लास्ट में ओ, जिन स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में आते हैं उनके अंत में ए जोड़कर तथा तथा उकारांत शब्दों के अंत में उ को उ में बदलकर ए जोड़ते हैं। जैसे आकारांत है शाखा, तो इसका बन जाएगा शाखाएं। माला मालाएं, ये क्या है, आकारांत है। धेनु धेनुएं, धेनुएं ये उकारांत। वस्तु वस्तुएं उकारांत है। बहु बहुएं, ये दीर्घ उ है। वधु वधुएं, गौ गोएं, माता माताएं। तो ये आज जितने भी नियम पढ़े हैं ये वचन से संबंधित है। तो वचन से संबंधित टॉपिक आज अपना समाप्त हो रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।